Hi everyone, this is Chandra Chaudhary और आज हम करेंगे क्लास 11th biology का chapter number 8 that is cell the unit of life. आज हम करने जा रहे हैं इसका video lecture number 8 and today's topic is Golgi body. As you know cell organelles start हो चुका है। In previous video lecture we have discussed about endoplasmic reticulum. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Golgi bodies, जिसे हम Golgi apparatus भी कहते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो। ओके, तो चलिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि गोल्जी बॉडी को सबसे पहले किसने ऑब्जर्व किया था या किसने डिस्कवर किया था, अगर मैं बात करूं तो गोल्जी बॉडी डिस्कवर्ड या बाय, ठीक है, discovered by discovered by Camillo Golgi और इन्हीं के नेम पर इस Cell Organelles का नाम पड़ा Golgi bodies. क्लियर? तो इसको जो डिस्कवर्ड किया था वो कैमिलो गोल्जी ने किया था। तो सेकंड पॉइंट है यहाँ पर कि गोल्जी बॉडी किन सेल में पाया जाता है। तो गोल्जी बॉडी ऑल जो यूकैरियोटिक सेल्स हैं उनमें ये पाया जाता है। Present in, present in all eukaryotic, eukaryotic cells. कुछ चीज़ों में नहीं पाया जाता है, जैसे आपके एक्सेप्ट, जैसे मैमेलियन आरबीसीज होते हैं, मैमेलियन आरबीसी में ये नहीं पाया जाता है, कुछ फंगी में ये नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर मैं एक ही आपको एग्जांपल बता रही हूँ कि मैमेलियन जो आरबीसीज होती हैं हमारी बॉडी में, उसमें Golgi apparatus नहीं पाया जाता है। अब प्लांट की बात करूँ, प्लांट में जो Golgi apparatus है उसे हम डिक्टायोसोम भी कहते हैं। ओके, तो थर्ड पॉइंट यहाँ पर हमारा बनेगा, it is called, it is called dictyosome, dictyosomes in plants. तो प्लांट्स में से डिक्टायोसोम्स भी कहते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर हमारी मेन मेन पॉइंट्स हो गए। अब चलिए हम बात करते हैं इसके स्ट्रक्चर की, कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। अब देखिए कि हम हमेशा सबसे पहली बात कि ई आर मीन्स आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद हम Golgi bodies की ही बात क्यों करते हैं, हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात क्यों नहीं करते हैं या लाइसोसोम्स की बात क्यों नहीं करते हैं। तो इन प्रीवियस वीडियो लेक्चर मैंने आपको बताया था कि ये सारे के सारे जो Cell Organelles हैं वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, एक दूसरे से ही इनका फॉर्मेशन होता है। जैसे कि ई आर का फॉर्मेशन कैसा हो रहा था, जब न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन थी उसमें ब्लैबिंग हो रही थी तो उससे आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फॉर्मेशन हो रहा था। पहले रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बन रही थी जिसमें राइबोसोम्स थे, फिर जैसे जैसे वो मैच्योर होते गए तो उसमें से राइबोसोम्स हटते गए, फिर उसने क्या बना दिया, S E R, that means smooth endoplasmic reticulum बनाया। और फिर उसी के बाद उसी सिस्टर्नी से, उनको हम सिस्टर्नी बोलते थे, उन्हीं सिस्टर्नी से फॉर्मेशन होता है बाद में आपके मॉडिफाइड होके बनाती हैं आपकी Golgi bodies. That's why हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद जो आपने देखा होगा क्लास नाइन्थ में भी आपने पढ़ा होगा कि उसके बाद जो सेकंड Cell Organelles कभी भी हम पढ़ेंगे तो वो Golgi bodies को ही पढ़ते हैं क्योंकि उससे ये रिलेटेड होता है। ठीक है, तो जैसे कि अब मैं आपको यहाँ पर डायग्राम बताने वाली हूँ। Suppose this is the plasma membrane, plasma membrane, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और सेंटर में इसका सपोज न्यूक्लियस है, दिस इज न्यूक्लियस, और यहाँ पर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। ठीक है, दिस इज एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब दीज आर कॉल्ड सिस्टर्नी, इन्हें हम सिस्टर्नी कहते हैं। यही सिस्टर्नी आपकी मॉडिफाई होके क्या बनाती है, Golgi apparatus बनाती है। तो Golgi apparatus देखो कैसी बनती है कि ये इससे न्यूक्लियस से थोड़ा मतलब उसको अपनी पीठ दिखा के होती है। जैसे मैं हूँ Golgi apparatus हूँ तो मेरी पीठ जो है, बैक जो है वो टूवर्ड्स द न्यूक्लियस होता है। जो फेस मेरा होगा लेकिन वहाँ पे फेस हम उसी को बोलेंगे, लेकिन जो ऐसे करके जो उसका शेप होता है तो वो टूवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है। देखिए यहाँ पर कैसे, like this, these are also called cisternae. तो ये एक दूसरे से क्या होंगी, इंटरकनेक्टेड होंगी, like this, like this, this. तो देखिए ये एक प्रकार से कैसे है आपके, इसने मतलब पीठ करी है, लेकिन हम बोलेंगे फेस इसी को ही। ठीक है, तो ये this is the Golgi body. तो सबसे पहली बात इनको हम क्या कहते हैं, cisternae, these are called cisternae. Clear. और ये जो इसका ऊपर वाला पार्ट है, ठीक है, दिस इज कॉल्ड फेस, ये फेस है और फेस को हम ऑल्सो कॉल्ड कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स है ना। देखिए ये अगर हम इसको देखें जो इस ऐसे करके है बीच में, तो दिस इज कॉल्ड कॉन्वेक्स, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा। और या फिर इसे हम कहते हैं फॉर्मिंग फेस और फॉर्मिंग forming face. Okay, और जो नीचे वाला पार्ट है वो ऐसे है, देखिए ऐसे करके है, तो this is called convex, sorry concave और maturing face, maturing face. Clear. अब यहाँ पर जो कॉन्वेक्स फेस होता है इसे हम सिस पोजीशन भी कहते हैं, ठीक है। जो आपका कनकेव फेस होता है इसे हम ट्रांस पोजीशन भी कहते हैं, ट्रांस फेस। तो इम्पॉर्टेंट। तो चलिए यहाँ हमने हमने स्ट्रक्चर देख लिया, अभी एक दो चीज़ें और हैं, अभी जब मैं इसके एलिमेंट्स पढ़ाऊंगी तो वहाँ पर उनके वर्क भी बताते रहूँगी, ठीक है। तो इसके हम एलिमेंट्स कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम एलिमेंट्स की बात करें तो these are three elements. First one जो मैंने अभी पढ़ाया आपको, this is cisternae. First element जो है, जैसे कि थ्री एलिमेंट्स हैं, फर्स्ट एलिमेंट है सिस्टर्ने, ओके, एंड आपके सेकंड आता है वेसिकल्स, एंड थर्ड आता है वैक्यूल, थर्ड आता है वैक्यूल्स। ओके, हमने सिस्टर्नी की तो बात कर ली, these are called cisternae. जो आपका ऊपर वाला है this is convex, जिसे हम सिस पार्ट कहेंगे, वो टुवर्ड्स द न्यूक्लियस है, this is nucleus, this is nucleus. और जो ट्रांस वाला पार्ट है वो टुवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है। यहाँ पे भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन आएगी ना ऐसे करके, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा। अब यहाँ से जो आपके वेसिकल्स हैं, ठीक है, जैसे कि आपको पता होगा यहाँ से वेसिकल्स का फॉर्मेशन होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, अगर आपको याद हो तो। तो यहाँ भी आपके क्या होती हैं, वेसिकल्स होती हैं, दीज आर कॉल्ड वेसिकल्स। और यहाँ पे यही वेसिकल थोड़े लार्ज साइज के होते हैं and these are called vacuole, इसे हम वैक्यूल्स कहेंगे। क्लियर? यहाँ तक बात आप लोगों को समझ में आई होगी कि आपके जो गोल्जी बॉडी है उसके थ्री एलिमेंट्स हैं, सिस्टर्नी, वेसिकल्स एंड वैक्यूल्स, और मैंने यहाँ पर आपको बता दिया। अब बात करते हैं इसके फंक्शन की। और यहाँ पर एक चीज़, जो सिस्टर्नी का जो साइज़ होता है जो आपकी एनसीईआरटी में गिवन है, वो होता है आपका 0.5 माइक्रोमीटर टू 1 माइक्रोमीटर तक होता है। क्लियर? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इसके फंक्शन की। फंक्शन की सिस्टर्न, एक्चुअली गोल्जी बॉडी का फंक्शन क्या होता है? सबसे, सबसे पहला जो फंक्शन है वो है सीक्रेशन एंड पैकेजिंग का। तो सबसे पहला फंक्शन क्या है? सीक्रेशन and packaging of protein. Clear, secretion करता है और पैकेजिंग करता है प्रोटीन की। अब भाई पैकेजिंग कैसे करता है, तो यहाँ पर आपको पता है जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वहाँ पर आपके प्रेजेंट होते हैं एस ई आर में राइबोसोम। अब राइबोसोम किसकी सिंथेसिस करता है, ऑब्वियसली प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। तो यहाँ पर राइबोसोम्स से ई आर से मीन्स जो प्रोटीन है उसको Golgi apparatus क्या करता है, रिसीव करता है थ्रू द वेसिकल्स, ठीक है, फॉर्म, ये कॉन्वेक्स फेस से। फिर उसको वैक्यूल के रूप में कॉन्केव जो फेस है, मैच्योरिंग फेस है, वहाँ से उसको रिलीज़ कर देता है। उसको कहीं भी डेस्टिनेशन, जो भी उसकी डेस्टिनेशन होगी, मीन्स इंट्रासेलुलर भी हो सकती है, वो इंटरसेलुलर भी हो सकती है। मीन्स सेल के अंदर जो, अ, आपके अलग-अलग जो Cell Organelles है, अगर उनको जहाँ प्रोटीन की ज़रूरत होगी वहाँ उसको ट्रांसफ़र करेगा, या फिर अदर सेल में उसको भेजना होगा तो वहाँ उसको ट्रांसफ़र करेगा, यानी कि जो भी उसका, उसकी जो डिज़ायर्ड डेस्टिनेशन है वहाँ थ्रू द वेसिकल्स। तो हम यहाँ पर पॉइंट लिख सकते हैं कि receive from what, receive protein, ठीक है, receive from ER and, and supply, या हम कह सकते हैं कि transport supply to desired destination. Clear, I hope ये वाला पॉइंट आप लोगों को क्लियर होगा, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या होगा, ये आपका, अ, हार्मोन का भी सीक्रेशन करता है। सेकंड पॉइंट है secretion of, secretion of hormones like आपका थायरॉक्सिन। ओके, थर्ड पॉइंट की अगर मैं बात करूं, ये आपके बनाते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि न्यूक्लियस की बेवलिंग से फॉर्मेशन होता है ईआर का। ईआर की जो सिस्टर्नी है वो मॉडिफाई होकर बनाती है Golgi apparatus. अब Golgi apparatus से फॉर्मेशन होता है लाइसोसोम्स का, ठीक है। तो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है, क्या करेगा, formation of, formation of primary, ठीक है। आप जब हम लाइसोसोम पढ़ेंगे तो मैं आपको समझाऊंगी कि आपके जो लाइसोसोम्स होते हैं वो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी होते हैं। तो यहाँ पर ये प्राइमरी लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन करेगा, लाइसोसोम्स। ओके, एंड आपका फोर्थ पॉइंट क्या आएगा, formation of, Formation of glycoprotein and glycolipid. Okay, अब भाई ये कैसे बनेंगे, देखिए ये वाला पॉइंट। अब जो कार्बोहाइड्रेट है उसको हम ग्लाइको से बोलते हैं। कार्बोहाइड्रेट जब किसके साथ मिल जाएंगे, आपके प्रोटीन के साथ मिल जाएगा, तो इससे जो फॉर्मेशन होगा उसे हम ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे। ठीक है, उसी तरह से जब कार्बोहाइड्रेट के साथ लिपिड्स ऐड होगा तो उसे हम ग्लाइकोलिपिड्स कहते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो this is the all about Golgi bodies. इसको जो डिस्कवर किया था कैमिलो गोल्जी ने किया था, इसी वजह से इसका नेम Golgi apparatus है। ये ऑल यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होती है, एक्सेप्ट कुछ सेल्स होती है उसमें ये एब्सेंट रहती है, जैसे कि आपकी मैमेलियन आरबीसी, यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने लिख दिया। फिर इसको प्लांट में डिक्टायोसोम्स भी कहते हैं। अब इसका हम स्ट्रक्चर की बात करें तो ये टू आपकी जो न्यूक्लियस है उसी से ही अटैच्ड होती है। जो ई आर होते हैं उसकी जो सिस्टर्नी है उसी की मॉडिफिकेशन से ये बनता है। इसके थ्री एलिमेंट्स होते हैं, दीज आर सिस्टर्नी, आपके वेसिकल्स एंड वैक्यूल्स। ये आपके, और जो टूवर्ड्स जो टूवर्ड्स जो न्यूक्लियस जो फेस होता है उसे हम सिस फेस कहते हैं, फॉर्मेशन फेस भी कहते हैं, या फिर उसको हम कॉन्वेक्स फेस भी कहते हैं। वेयर एज जो नीचे का फेस होता है, जो टूवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, उसे हम ट्रांस फेस कहते हैं, या फिर कॉन्केव फेस कहते हैं, या फिर मैच्योरिंग फेस कहते हैं। अब अगर इसकी फंक्शन की बात करें तो पैकेजिंग और सीक्रेशन ऑफ प्रोटीन, जो प्रोटीन ई आर में बनता है उसको रिसीव करता है थ्रू द वेसिकल्स एंड अपने, और उसको फिर वहाँ से लेते हुए जो डिज़ायर डेस्टिनेशन है इंट्रा या इंटर, वहाँ इसको वो पहुँचा देता है। सेकंड है आपका ये हार्मोन्स का भी सीक्रेशन करता है, लाइक आपके थायरॉक्सिन। प्राइमरी लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन करेगा, क्योंकि इसका हमारे इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो आपका लाइसोसोम्स ही होने वाला है। और यहाँ पे ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड्स का भी फॉर्मेशन ये करता है, जो आपकी एनसीईआरटी बुक में दिया है। तो this is the all about Golgi bodies. आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो please hit the like, leave the comment, subscribe to my channel and press the bell icon. मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ जिसमें हम डिस्कस करेंगे लाइसोसोम्स। तब तक के लिए stay tuned, stay healthy, stay connected, bye bye.